Hello my YouTube family, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी Kiran village food भी एकदम ठीक है। आपके अपने चैनल kiran village food में आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ। तो आज ना मैंने अपनी ब्लॉगिंग एकदम मॉर्निंग से स्टार्ट कर दी है। नहा के पूजा करके जैसे मैं किचन में आई वैसे ही मैंने ब्लॉग शूट होने के लिए ट्राईपोड फंसा दिया। तो आप लोगों को पता है हमारे यहाँ ना इस टाइम पे, प्रेजेंट टाइम पे इतनी ज़्यादा ठंड पड़ रही है, एकदम कड़ाके की ठंड पड़ रही है। ऐसे दांत ना किटकिट बजते रहते हैं, इतनी ज़्यादा ठंड पड़ रही है। हाथ पैर तो एकदम आइस हो जाते हैं। चाहे जितना आग के पास बैठे रहो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। बहुत ज़्यादा आग के पास बैठे रहो तो धुआं लगेगा, आँच वगैरह आग की बिल्कुल लगती ही नहीं है। इतनी ज़्यादा ठंड पड़ रही है और धूप को देखे हुए तो तीन चार दिन हो गया है, धूप भी नहीं निकल रही है और ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है। ना कपड़े सूख रहे हैं, ना धूप निकल रही है, ना आराम मिल रहा है। पता नहीं क्या कर रहे हैं भगवान जी। इस 2023 में तो बहुत ही ख़तरनाक ठंड पड़ रही है। तो आप लोग बताइएगा कि आप लोगों के यहाँ ठंड पड़ रही है कि नहीं पड़ रही है। चाय तो भैया तीन से चार बार पी लो, फिर भी बार बार चाय पीने का मन करता रहता है। मैं सोचती हूँ कि मैं चाय ना पीऊँ, क्योंकि मेरे कुछ प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर हैं जो मुझे मना किया करते हैं कि आप चाय ना पिया करिए। फिर भी मैं क्या करूँ, ठंड बहुत ज़्यादा लगती रहती है तो मैं काढ़ा या चाय बना के पी लिया करती हूँ। वैसे मैं अधिक काढ़ा का इस्तेमाल करती हूँ। मेरे ना कुछ बहुत ही प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर हैं जो हमेशा मुझे कमेंट में पूछा करते हैं कि आपका बेबी कब आएगा, कब आने वाला है आपका बेबी, प्लीज़ बताइए। तो मैं आज आप लोगों को बता देती हूँ कि मेरा बेबी जो आने वाला है वो इसी मंथ में आएगा, मतलब जनवरी में ही मेरा बेबी होगा। तो इतनी ज़्यादा ठंड पड़ रही है, मुझे लग रहा है कि कैसे होगा कैसे नहीं होगा, क्योंकि मुझे इतनी ज़्यादा ठंड लग रही है। बेचारे मेरे बेबी को कितना ज़्यादा ठंड लगेगी। अभी तो वो अंदर है, पेट के अंदर है तो उसको आराम है, बाहर निकलेगा तो कितनी ज़्यादा ठंड है। मुझे तो लगती है उस बेचारे छोटे मासूम से बेबी को भी लगेगी। इस बार तो भगवान जी ने हम लोगों को मारने की पूरी तैयारी कर ली है, क्योंकि अभी देखिए जनवरी ही स्टार्ट हुई है और इतनी ज़्यादा ठंड पड़ रही है। धूप तो निकलती ही नहीं है, नामो निशान ही धूप का नहीं है। ऊपर से हवा तो इतनी भयंकर चलती है, एकदम कांपने लगो। सुबह कब आठ बज जाता है, कब नौ बज जाता है, कब दस बज जाता है, बिल्कुल पता ही नहीं चलता। ऐसे लग रहा है अभी छः और सात ही बज रहे हैं, क्योंकि अभी जब मैं देखिए खाना बना रही हूँ किचन में अपने तो आठ बज रहा था और अभी आप लोग देख सकते हैं कितना अंधेरा है। ऐसे लग रहा है जैसे मैं नाइट में वीडियो शूट कर रही हूँ। मैं अभी लंच भी बना रही थी और ब्रेकफास्ट भी बना रही थी, दोनों काम मैं अपना कर रही थी। क्योंकि ससुर जी को ना ड्यूटी जाना रहता है, नौ बजे तक वो चले जाते हैं, चाहे ठंड रहे चाहे गर्मी रहे।
और मैंने लंच में बनाया था आलू मटर टमाटो की सब्ज़ी और चावल थोड़ा सा फ्राई कर लिया था और रोटी बनाई थी। मेरे ससुर जी को ना चाय के साथ गर्मा गर्म आलू मटर फ्राई करके दे दो, या तो फिर आलू बॉईल करके मटर डाल के इस तरीके से जैसे मैं अभी छौंक रही हूँ, इस तरीके से छौंक के दे दो चाय के साथ तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और गर्मा गर्म खाते हैं, उनको बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने सोचा आलू बॉईल करके ननद जी रखी हुई है तो मैं उससे इसी तरीके से थोड़ा सा छौंक वौंक के पापा जी को दे देती हूँ। फिर मैंने इसको बना के पापा जी को दिया और देने के बाद तुरंत मैंने भी खा लिया था, क्योंकि गर्मा गर्म ही अच्छा लगता है। ठंड में चाहे खाना हो, चाहे जो कुछ भी हो, गर्मा गर्म खा लो तभी मज़ा मिलता है खाने का, वरना फिर ठंडा होने के बाद ना बिल्कुल भी स्वाद नहीं रहता और खाने का तो एकदम मन करता ही नहीं है। अभी देखिए इस तरीके से मैंने आलू मटर को छौंक दिया था और ये वाली आलू किस किस को पसंद है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अभी देखिए मैं खा रही हूँ, आप लोग भी आइए खा लीजिए। आग के पास सासू माँ बैठी हुई थी और ननद जी, तो मैंने ससुर जी को देने के बाद वहीं पे ननद जी और सासू माँ को भी दे दिया था, वो लोग भी वहीं पे खा रहे थे। और खाने के बाद तुरंत मैंने फिर से चाय चढ़ा दी, मतलब दूसरी बार, एक बार मैंने चाय बना के पी लिया था, ससुर जी को भी दे दिया था, सासू मम्मा को दे दिया था। ये दोबारा से पापा जी बोले हैं कि चाय चाहिए, तो मैंने दोबारा से चाय चढ़ा दी थी और चाय पकने के बाद दे दिया था। फिर मैंने खाना बनाना शुरू किया था, सब्जी चावल रोटी। आप लोगों को पता है जब मैं खाना बना के खाया करती हूँ या फिर नाश्ता गर्मा गर्म किया करती हूँ तो मुझे ना मेरे हबी जी की, मेरे हस्बैंड जी की बहुत ज़्यादा याद आती है, क्योंकि वो ना जहाँ पर है वहाँ से मेस काफ़ी दूरी पे है और जब तक वो मेस में जाते हैं खाना खाने ना, तब तक खाना ठंडा हो जाता है या फिर लंच बॉक्स आता है तो उसमें भी खाना ठंडा हो जाता है। तो वो कहते हैं कि खाना मेरा खाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है, लंच करने का बिल्कुल मन नहीं हो रहा है, ब्रेकफास्ट करने का बिल्कुल मन नहीं हो रहा है। वो ना ठंडा खाना होने के कारण खाते ही नहीं हैं और जब वो यहाँ पे रहते हैं ना तो मैं उनको एकदम गर्मा गर्म बना के दिया करती हूँ। उनको मैं लंच निकाल देती हूँ, एक एक रोटी को मैं तवे से सेंक के गर्म कर कर के उनको दिया करती हूँ, तब वो खाया करते हैं। और अभी देखिए हमारा खाना बनकर तैयार है, लंच बनकर तैयार है। आइए आप लोग भी कर लीजिए। लंच करने के बाद तुरंत हम लोग बिस्तर में चले गए थे, मतलब रेस्ट करने चले गए थे। इतनी ठंड लग रही थी ना, बिल्कुल बैठा ही नहीं जा रहा था। फिर हम लोग बेड में गए और दो से तीन घंटे खूब आराम से जम के सोए। फिर उसके बाद हम लोग उठे तो आग जलाए और फिर उसके बाद झाड़ू पोछा बर्तन हुआ। फिर आके हम लोग आग के पास बैठ गए और हाथ पैर अपना अच्छे से गर्म करने लगे। मैं और ननद जी, सासू मम्मा अभी नहीं है, बाहर गई हुई हैं, जहाँ पे वो सब्ज़ी वगैरह लगा रखी है ना, वहाँ से सब्ज़ी, धनिया, मूली जो कुछ भी रहता है वो सब सब्ज़ियाँ लेने गई हैं। तो मैं और ननद जी यहीं पे हाथ पैर गर्म कर लिया और मैंने देखिए सॉक्स वगैरह पहन लिया है क्योंकि जिनको मेरी बहुत ज़्यादा चिंता है, मेरे बहुत ही क्यूट क्यूट सब्सक्राइबर हैं, वो मुझे हमेशा कहते हैं आपने शॉल नहीं डाल रखा है, आपने स्वेटर नहीं डाल रखा है, आपने सॉक्स नहीं पहन रखा है। तो अभी आप लोग देख लीजिए मैंने आज सब कुछ पहन रखा है। मैं आप लोगों को खुद को सुनाने का मौका नहीं दूँगी। मेरे फादर इन लॉ, मेरे ससुर जी, आप लोगों को पता है इतनी ज़्यादा उनको मेरी चिंता रहती है ना, इतनी ज़्यादा मैं क्या कहूँ। वो ना जब भी आएंगे ड्यूटी से तब बोलेंगे बहू से काम मत कराया करो, बहू को सुबह नहाने मत दिया करो वरना ठंड लग जाएगी, बहू को बोलो टोपी, मोज़े, स्वेटर, शॉल सब कुछ पहन के रखा करें और बेड में ही रहा करें, ओढ़ के लेटा करें, चला फिरा करें, लेकिन काम ना किया करें, ठंडा पानी मत दिया करो। ऐसे वो मेरी इतनी ज़्यादा चिंता करते हैं, मैं क्या बताऊँ। मेरे ससुर जी को मेरी इतनी ज़्यादा फ़िक्र है कि वो मुझे आग के पास आंगन में बैठने नहीं देते। कहते हैं आग जला के बहू को अंदर रूम में दे दिया करो हाथ पैर गर्म होने के लिए, आंगन में बैठने ना दिया करो क्योंकि ओस गिरती है, ओस की वजह से भी तबीयत ख़राब हो जाएगी। तो जब तक वो नहीं है तब तक मैं आंगन में बैठी थी और यहीं पे बैठे बैठे मैंने डिनर की तैयारी कर ली थी। लौकी की सब्ज़ी बनानी थी और रोटी, तो मैंने यहीं पे बैठे बैठे सब्ज़ी को कट कर लिया था। और ब्लॉग अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye YouTube family.